तो दोस्तों यह है अहूजा का ETP20 लेपल माइक्रोफोन कई बार जिसको हम कॉलर माइक भी बोलते हैं इसकी खास बात यह है कि एक ओमनी डारेक्शनल माइक्रोफोन है ओमनी डारेक्शनल का मतलब यह है कि आप जिस भी डारेक्शन में रिकॉर्ड करोगे साउंड वह सेम गेन में रिकॉर्ड होगा तो चलिए अब हम इसके स्पेसिफिकेशन को देख लेते हैं वैसे तो यह 800 रुपीज का है पर अगर आप इसको आहुजा स्टोर से लेंगे तो यह आपको 750 रुपीज में मिल जाएगा फ्रिक्वेंसी रिस्पॉंस इसका 50 to 16,000 हर्ट का है सेंसिटीपिटी इसकी 3.5 MB, इंपिदेंस इसका 1000 Ohms में और ऑपरेशन जो यह चलता है वो 1.5 V के एक बटन से चलता है तो चलिए अब हम इसका अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर हम को और क्या का देखने को मिलता है तो यह है इसका पिल और अभी हम इसको साइड में रख देते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर और क्या क्या है तो जो हमारा माइक है वो एक रेक्जीन लेधर केस के अंदर है तो चलिए इसको ओपन कर रहेते हैं हम इस बैक को खोल देते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर और क्या है माइक जो है वो एक बरबल रैप में रैप किया हुआ है तो इसको भाहर निकाल देते हम अब और बॉक्स के अंदर हमको एक कनेक्टर देखने को मिल जाता है जिसके थ्रू हम इसको लैपटॉप, मोबाइल या डीसलर में कनेक्ट कर सकते हैं ये जो है इसके साथ 3.5 mm का मोनो जेक है और इसको आप डैरेक्ट एम्प्लिफायर में भी कनेक्ट कर सकते हैं या फिर कनेक्टर के थ्रू आप इसको मोबाइल या डीसलर में कनेक्ट कर सकते हैं और ये जो है इसका एक कंट्रोलर है जिसमें एक अन उफ का बटन दिया हुआ है जिसके तुरूर आप अपनी जो recording है उसको कहीं पे भी रोक सकते हैं अब मैं आपको इसकी सबसे खास बात बताता हूँ इसमें जो है आपको 6 meter के sheltered low noise cable मिल जाती है जिसका मतलिक यह है कि आप कुछ भी recording करेंगे तो low noise में होगी और इसकी जो cable है वो बहुत ही लंबी है तो आपको recording करने में कोई भी problem नहीं होगी तो चलिए इसका controller देखे तो controller में आपको 1.5 volt का एक button cell लगाना है जो मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ तो देखे यहां पे जो है आपको एक button cell लगाना है जो इसके साथ हमको मिला है अब हमने इसका button cell लगा लिया है तो इसको बंद कर लेते हैं और देखे साथ में आपको एक controller में आपको एक clip मिल जाएगे जिसकी help से आप इसको कहीं पे भी hold कर सकते हैं अपनी pocket में आपकी बृट्प आर इसकी mic की बात करें तो mic में आपको एन एक metal clip मिल जाएगी वो इसी माइक से की है तो आप जज़ कर सकते हैं कि आपकी जो इसकी जो रिकॉर्डिंग है वो कितनी अच्छी क्वालिटी की है तो अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करें थेंक यू